hello friend, कैसे हो? तो फ्रेंड, आज की इस video में आपसे बात करने वाला हूँ, यदि आपके पास कोई भी Xiaomi का फ़ोन है और उसके स्क्रीन पे बार बार आता है keep stopping keep stopping, यदि आप setting को ओपन करते हो तो आपकी setting भी ओपन नहीं होती, मतलब डिवाइस के अंदर कुछ भी नहीं होता है, तो आप इस प्रॉब्लम को किस तरीके से solve कर सकते हैं। ये मेरे पास रेडमी का रेडमी वाई वन डिवाइस है, इसी के जरिए मैं आपको बताऊंगा कि इस प्रॉब्लम को आप किस तरीके से solve कर सकते हैं। रेडमी के काफ़ी डिवाइसों में दिक्कत आती है कि ऑटोमेटिकली ये जो setting पे setting keep stopping आता है और आप जब setting में जाते हो कहीं पर चले जाओ तो वहाँ पर setting keep stopping ही आता है। तो फ्रेंड, उससे पहले एक इंपॉर्टेंट नोटिस आपको दे देता हूँ कि ये मेथड करने के बाद आपके सारे डाटा डिलीट हो जाएंगे, तो आप अपने डाटा का बैकअप किसी तरीके से नहीं ले सकते हैं। यहाँ पर देख लीजिए, आपको अपने डिवाइस को एक बार स्विच ऑफ कर देना है। यदि बैकअप लेना चाहते हैं तो एक बार डिवाइस को सेफ मोड में ले जाकर ट्राई कर सकते हैं। सेफ मोड का video अलग से आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसे देखकर आप सेफ मोड में ले जाकर ट्राई कर सकते हैं, वरना और कोई ऐसा इलाज नहीं है जिसके जरिए आप अपने डाटा को बचा सकें। ये देखिए, यहाँ पर इस तरीके से डिवाइस को रख लेना है। यहाँ पर वॉल्यूम बटन दिखाई दे रहे हैं, आपको पहले वॉल्यूम अप यानी जिससे हम आवाज़ बढ़ाते हैं उस बटन को दबाना है और उसके साथ दबाना है पावर की को, जिससे हम डिवाइस को ऑन करते हैं। यहाँ पर मैं डिवाइस को एकदम क्लियरली दिखा देता हूँ एक एक चीज़ बारीकी से। ये देखिए बटन है, आपको ऊपर वाला बटन ये वाला, इसको दबाना है और इसको दबाने के साथ साथ इसके बाद में पावर की को दबा देना है। ठीक है फ्रेंड, इस तरीके से दबाना। देख लीजिए, मैं पहले ये देखिए मैंने अभी पावर की को यहाँ पर वॉल्यूम वॉल्यूम प्रेस कर लिया, वॉल्यूम अप, अब मैं पावर की को कर रहा हूँ। इस तरीके से पहले वॉल्यूम अप की को प्रेस करना है, फिर पावर की को, mi का लोगो आती है, आपको पावर की को यहाँ से जो छोड़ देना है। ठीक है, mi का लोगो आती है, पावर की को छोड़ देना है, वॉल्यूम अप यानी जिससे आवाज़ बढ़ाते हैं उस बटन को लॉन्ग टर्म दबाए रखना है जब तक आपका डिवाइस रिकवरी मोड में नहीं आ जाता। यहाँ पर देख लीजिए, ये कुछ ही देर में आ जाएगा। ये देख लीजिए मेन्यू आ चुका है। अब आपको वॉल्यूम डाउन की से नीचे आके आपको एक ऑप्शन मिल रहा है वाइप डाटा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर देख लीजिए, ये देखिए वॉल्यूम डाउन है, इससे आपको क्लिक करना, आपकी टच अब वर्क नहीं करेगी। वाइप डाटा आ चुका है। अब आपको वाइप डाटा में आने के बाद फिर पावर की को यहाँ पर जो दबा देना है, जिससे आपके डिवाइस का डाटा वाइप हो जाएगा। जो भी आपके डिवाइस के अंदर क्रैश था वो सारा डिलीट हो जाएगा और आपका डिवाइस फिर से उसी तरीके से वर्क करने लग जाएगा। एक बात मैं पहले ही बता चुका हूँ कि आपके डाटा सारे डिलीट हो जाएंगे। यदि आप डाटा का बैकअप लेना चाहते हैं तो आप सेफ मोड का ट्राई कर सकते हैं, जिसके जरिए हो सकता है आपके डाटा सेफ रह जाए, लेकिन कंफर्म मैं नहीं कह सकता क्योंकि मैंने इस मेथड को सेफ मोड में ट्राई नहीं किया है। तो फ्रेंड देख लीजिए वाइप डाटा आ चुका है। अब आपको यहाँ पर है जो पावर बटन है उसको दबा देना है और दबाने के बाद आपका डिवाइस रिबूट हो जाएगा। मैं इसको अभी रिबूट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि इसको मैंने अभी क्लियरली रिपेयर यहाँ पर कर लिया, इसलिए मैं आपको दिखाने के लिए केवल ये video बना रहा था। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को यहाँ पर जो solve कर सकते हैं। मैं अभी इसका डाटा वाइप नहीं कर रहा हूँ। I hope friend आज का video हमारा आपको जरूर पसंद आएगा। video पसंद आए video को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन के नोटिफिकेशन ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिए, जिससे कि मेरे आने वाले प्रत्येक video के नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, अपना ख्याल रखिए। यह है कुछ शॉप का नज़ारा, मैं अभी शॉप में ही।